हेलो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर की भुर्जी। पनीर की भुर्जी तो वैसे ही बहुत अच्छी लगती है, लेकिन इसमें आज हम डालेंगे कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स जिनके कारण से इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं हूं एकता और आप देख रहे हैं cookinglogic. पनीर की भुर्जी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक फ्राइंग पैन में ले लेंगे दो चम्मच तेल। तेल जब गर्म हो जाए तो उसमें डाल लेते हैं थोड़ी सी राई, जिसे सरसों भी कहते हैं, आधी चम्मच जीरा और दो लाल खड़ी मिर्च ली है मैंने, जिसे छोटे-छोटे से टुकड़ों में काट लिया है। इससे पनीर की भुर्जी में एक अलग ही टेस्ट आता है। आप इसे ट्राई कर कर ज़रूर देखिएगा। इसके बाद हम डाल लेते हैं थोड़े से लहसुन बारीक कटे हुए, दो से तीन लंबी कटी हुई हरी मिर्च और इन सभी को हम अच्छे से टॉस कर लेंगे। जब लहसुन हल्के ब्राउन हो जाएं तो उसके बाद हम इसमें बारीक कटे हुए प्याज डाल लेते हैं। यहाँ पर तीन प्याज लिए हैं मैंने, जो मीडियम साइज के थे। आप अगर चाहें तो प्याज की क्वांटिटी और बढ़ा सकते हैं। अब एक मिनट के लिए हमें इसे भूनना है ताकि प्याज थोड़ा सा नरम पड़ जाए। जब प्याज थोड़ा सा नरम हो जाए तो उसके बाद हम इसमें डाल लेते हैं एक छोटी शिमला मिर्च बारीक कटी हुई और इसे भी हम थोड़ा सा नरम होने तक पका लेते हैं। सिर्फ एक मिनट तक ही हमें इसे पकाना है। थोड़ा सा हम इसे ढक देते हैं ताकि ये जल्दी पक जाए। अगर आप यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। ये देखिए प्याज और कैप्सिकम दोनों हल्के पक चुके हैं। अब हम इसमें डाल लेते हैं थोड़े से मोटे कटे हुए टमाटर। टमाटर को हमें बारीक नहीं चॉप करना है, थोड़े से मोटे-मोटे पीसेस रखने हैं ताकि वो देखने में अच्छे लगे। और इसके साथ ही हमने डाल लिया है बारीक कटा हुआ अदरक। कोई भी सब्जी बनाते टाइम मसाले हमेशा टमाटर के डालने के बाद डालें, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पर हमने डाल लिया है स्वाद के अनुसार नमक एक चम्मच, थोड़ा सा धनिया, थोड़ी सी लाल मिर्च, मेरे पास कुटी लाल मिर्च थी तो मैंने वो डाली है। अब बिल्कुल थोड़ी सी हम हल्दी डाल लेते हैं। हल्दी आप ना भी डालें तो भी चलेगा। अब सभी मसालों का अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और दो मिनट के लिए इसे पकने देते हैं। इसके बाद बीच में एक होल बनाकर हम डाल लेते हैं एक चम्मच बटर। सभी को अच्छी तरह से टॉस कर लेते हैं। उसके बाद बीच में फिर से होल बनाते हैं और हम यहाँ पर डाल लेंगे जो पनीर के हमने छोटे-छोटे पीसेस करके रखे थे वो हम इसमें डाल लेते हैं। पनीर को हमने यहाँ पर बारीक क्रश नहीं किया है। पनीर को हमने यहाँ पर छोटे-छोटे से टुकड़ों में काटा है, जिससे इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा और देखने में भी ये बहुत अच्छा लगेगा। पनीर बिल्कुल भी फीका ना लगे इसके लिए हम इसमें डाल लेते हैं थोड़ी सी कुटी काली मिर्च।
थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार और आधी चम्मच हम डाल लेते हैं काश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कलर बहुत अच्छा आएगा। इसके साथ ही हम डालेंगे थोड़ी सी हींग और आधी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि पनीर में सारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। उसके बाद हमें इसे ढककर दो मिनट के लिए पकाना है। बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाएंगे, सिर्फ दो मिनट हमें इसे पकाना है। ये देखिए, टमाटर भी थोड़े गल चुके हैं और पनीर भी पक चुका है। अब हम इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा पनीर हम इसमें किस कर डालेंगे, जिससे इसके मसाले में भी पनीर अच्छी तरह घुल जाएगा और मसाले का टेस्ट बिल्कुल ग्रेवी जैसा आएगा। इसके साथ ही हम डालेंगे मेन इंग्रेडिएंट थोड़ी सी क्रीम। एक से दो चम्मच के करीब आप इसमें क्रीम डालिए। अगर घर की मलाई है तो घर की मलाई डालिए। बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी आपकी पनीर की भुर्जी बनेगी, बल्कि उससे भी ज़्यादा tasty बनेगी। एक बार आप इस रेसिपी से पनीर की भुर्जी ज़रूर बनाकर देखिए। मेरी गारंटी है कि सभी प्लेट चाट चाट कर खाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। चलिए अब हम इसे एक बोल में निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा लजीज दिख रही है, बहुत ज़्यादा tasty बनी है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए, बहुत पसंद आएगी आपको। थोड़ा सा हम इसे पनीर को ग्रेट कर कर गार्निश कर लेते हैं और ऊपर से डाल लेते हैं थोड़ा सा धनिया। अब आप इसे लच्छा पराठा के साथ खाइए या फिर सादी रोटी के साथ, जो कि फुली फुली हो, बिल्कुल नरम हो। दोनों का वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। पनीर की बहुत सारी रेसिपीज़ मैंने अपने चैनल cookinglogic में शेयर की हुई है, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं, जैसे कि चिली पनीर, कढ़ाई पनीर, पनीर बटर मसाला, मटर पनीर और भी बहुत तरह की रेसिपीज़ हैं। तो मेरे चैनल cookinglogic पर एक बार विजिट ज़रूर करिए। तो इसी के साथ फ्रेंड्स, हम मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.